Hello Student, Welcome back to Hindi Warner channel सभी इस्टूइट्स का Hindi Mirayar पर प्रस्वे स्वागत है अभी जो कन्टेंट लेकर आए है आपके लिए आसू और साथ में जैसंकर पाईस जी की दो आपके सलेबस में कवीताय है लज्जा और आसू और साथ में आपको जो निराला जी की सरोजी स्मृती है उसके बारे में भी आपके साथ थोड़ा सा डिसकस करेंगे बताएंगे कि उसमें आपके लिए क्या महतोपून जा सकता है तो चलिए बने रही हिंदी मिरर के साथ अभी थोड़ा देर भी हो चुकी है आज वीडियो अपलोड करने में एक अभी कर देती हूँ और कोशिश करूँगी कि मॉर्निंग में आपके लिए दो वीडियो अपलोड कर रहतूँ और जिससे आपकी अच्छे से त्यारी हो जाए तो बने रही है और पहले आपको बता देते हैं प्रशाजी के बारे में और इसके बाद फिर आसु कवीता और उनकी जो लज्जा है आपके स्लेवस में उसके बारे में बताएंगे जिससे आपको थोड़ा सारांश पता चल जाएगा तो कोशन और फिर जब ब्याक्या कहीं से ब्याए तो आप आराम से उसको निकाल ले जाएंगे कोशन्स को तो चलिए लायक कर दीजे फटाफाट और शेर कर दीजे अपने जैसे ही साथियों को क्योंकि आप जब शेर करते हैं तो वीडियो उन स्टुडेन तक पहुँंच जाती है जैसे आप तयारी कर रहे हैं और यह और कमेंट बोक्स में पनी कोईरी जरूर सेंड करते रहिए और जरूर बताते रहें कि आपका एक्जाम कैसे जा रहे हैं चलिए बेस्ट विसिस के साथ आपके यहां पर आपको बता देते हैं कामाईनी महाकावे परसाजी की सरवसे स्कृति माने जाती है जिसे विश्व में प्रमुकिस्तान है इसे मनुश्रद्धा और इड़ा के माध्यम से मानव को हृद्या श्रद्धा और बुद्धी इड़ा को समन्व संदेश दिया गया है जैसे कि आपके स्लेबस में सिर्फ लज्जा है यहां लज्जा सर्ग है लेकिन अगर आप इसको और जादर डीपले जाकर एस्प्लेन करते हैं तो नंबर अच्छे बनते हैं एक्जामनर यह सोचेगा कि आपने सिर्फ लज्जा ही नहीं पड़ा आपने कामाईनी के जितने सर्ग थे कहीं ना कहीं आपने कामाईनी के बारे में जाकर डीपली पढ़ा और कामाईनी के बारे में अगर आप डीपली लिखते हैं तो लज्जा अपने आप ही कवर हो जाता है अब यहां पर बता देते हैं इसमें जो है पंदरा सर्ग है प्रसाजी ने कामाईनी में अभीव्यक्त हम धीरे धीरे अपने संघर्ष की और बढ़ते हैं और संघर्ष को हम कवर कर जाते हैं तो हमें कहीं ना कहीं लास्ट में आकर आनंद की प्राप्ती होती है तो यहीं उन्होंने कहा है आगे उन्होंने कहा है कि प्रशाद के दार्शनिक विचारों पर सरवाधिक प्रभाव श एक्जाम में डालते हैं तो कहीं न कहीं आपको वह बता रहे हूं कि यह बहुत पॉइंट डालने से आपका जो है मजबूत हो जाएगा अंसर कामाईनी में परियुक्त अनिक परिभाशिक शब्द जैसे परतिविग्या दर्शन के शब्द हैं परसाजी की निपूंता यह रह बैवारिक हैं जिनने अपना कर मान अपने जीवन को आनद में बना सकता है तो यह सब अगर आप जो है लिखेंगे तो बहुत अच्छे नंबर आपके बनेंगे आगे इन्होंने कहा है कि इस करती में आनद प्राप्ति के लिए प्रसाद नहीं हर दिया और बुद्धी आपको करम भी करना पड़ता है तो यही सब उन्होंने कामाईनी के माध्यम से बताया है कि अगर हम इच्छा रखते हैं तो उस इच्छा को पूरी करने के लिए पहले हमें वो जो हमने इच्छा की है अब जैसे हमें I.S. या PCS बनने की हमारी तैयारी है या फिर और भी कु हम समरस्ता ला सकते हैं इन तीनों चीजों में और तभी हमें बल मिलेगा और हम अपनी मंजिल को पा सकेंगे और जब हम अपनी मंजिल को पा लेंगे तो कहीं ना कहीं हमें किसकी प्राप्ती होती है हमें आनंद की प्राप्ती होती है या फिर हमें जब आनंद प्राप्त कर विचार करते हुए इस नश्करस को पोशते हैं कि देवजाती अहंकार कर्मनेता और भोग विलास की अधिकता के कारण नस्ट हुई क्योंकि जब आपके पास जादा सुख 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 विधाएं आ जाती हैं तो कहीं ना कहीं आप में आहंकार आ जाता है और आप सोचते हैं अब मैंने बहुत कमा लिया अब मैं इतना काम नहीं करूँगा और उसको भोगूँगा तो वह क्या होता है कि एक दिन सभी कुछ नस्ट हो जाता है अब आते हैं आसू पर आसू एक विरह काव्य है जैसे की पता चल रहा है आसू नाम से ही और इसमें अनुभूती और कलपना परधान है कभी की भावना है वो भावना के माध्यम से दिखाई गई है या दिखाई दी है ये तो आपके खैस लेवस में नहीं है चले आगे चलते हैं यहाँ पर हम आगे प्रसाज जी की जो मैतुपूर्ण रचना है जिसमें चित्राथार है करोणा ले है कानन कुसम है प्रेम पतिक है महराणा का मैतु उर्वशी वनमिलन हो सकता है इन में से आपके MCQ में कोई भी इनकी रचना पूछ ले अब देखते हैं आसू कवीता का सारा हुई है जीवन में पढ़ते हैं कभी लाशा को पूरी करने के लिए हमें संगरश करना पड़ता है और उसमें असफल होने पर व्यक्ति क्या करता है चिंता करता है दुख करता है संतोष करता है और व्यकुंठा से पीडित हो जाता है कुंठा मतलब कि आपके अंदर एक जार कर रहा है तो अगर आप इस तरह के विचार रखेंगे तो आप कुंठा ग्रस्त नहीं रहेंगे ठीक है आगे उन्हें ने कहा है कि आशु इस प्रकार के प्रेम भावनाव से चरन पीडित है यानि कि हम जब दुख होता है तब भी हम आसु भाते हैं हमें आसंतोष होत आया है आसु का संपूर महत तो आगे देख लेते हैं थोड़ा कभी के करुणा कलित हिर्दय को मुखरित विखल लागनी से देखा जा सकता है इस कावे में कभी ने लोकिक प्रेम की व्यक्तिगत विरा अनुभतियों को अभी व्यक्त किया है लोकिक प्रेम से मतलब होता है जो हमारा सांसरिक जो हम सांसार में रहते हुए लोगों से प्रेम करते हैं उसको लोकिक प्रेम कहा जाता है और अलोकिक प्रेम वो होता है जब हम इश्वर से प्रेम करते हैं जो दूसरे लोक में रहते हैं इस लोक में रहने वाले लोगों से जब हम प्रेम करते हैं तो कही की हर्दे में एक शीतल ज्वाला जल रही है जिसके आशों के जल का इधन मिल रहा है यानिके उसके मन में कोई ऐसी बात है जिसके कारण वहरो रहा है और इन आशों से क्या इंधन का काम हो रहा है जो उसके अंदर कोई बात थी और जब कोई बात को जब हम आशों जो है हम बा जल है ना ठीक है जब हम कभी जोला में जल रहे हैं जोला का मतलब यहां पर क्या है कि आपने कोई दुख हुआ और रो ने लगे तो वह जो आसु है वह आपके दुख में इंधन का काम कर रहे हैं लिए वेर्थ साथ सचल कर रहती काम द्वानिल आसुपूंड रूप में विर वक्त भी चुका है आज उसके मन में विरह की अगनी जल रही है अपनी प्रेमिका के लिए तो वह उसको याद करते हैं तो बड़े खुश रहते हैं अब फिर उसको याद करते हैं सब सोचते हैं कभी अपने एकांतिक जीवन के सुकष दुख के अनुभो का चितरन करते हैं जीवन सुकष दुख की लीला भूमी है यहाँ विरह और मिलन का परिचय हुआ करता है शोकतफा आनद यहां नास्ते रहते हैं जब आप फिर ये के साथ होते हैं तो आप आनद में रहते हैं जब कावे ब्रहम जगत को अपनी भावन उसार देखता और ग्रहन करता है जिती कावे में बोधिक जीवन की शमता और दाशिता भी होती है तो कावे का सोंदर्य और बढ़ जाता है जैशंकर प्रशाजी ने आसु में दोनों तत्त लिये हैं यांकि आसु में दोनों तत उपस्ति सच्ची भावना से इस कावे को एकत्रिव आवे अपरदान किया गया है कावे के प्रारंबी भाग में कवी का हर्दियां जो पक्ष प्रबल है कावे का अंतिम जण बोधिकता का दर्शन कराता है लास्ट में देख लीजे अतहे बोधिक चिंतन भाव और प्रबलता से मूर्त हम मानते हैं नर्जिव चीज को और मूर्त हम जो जीती जाग्ती है जैसे सजी और नर्जिव ऐसे ही मूर्त और अमूर्त होते हैं आगे हैं शोक्षमता यानि के छोटा अमूर्त तुलनाओं वे उपमानों के द्वारा इस्तुल का चितन करने में वे सफल रहे हैं कभी ने सोंदर में पुरुस्तित विधान का प्रयोक क्या प्राची समय से हिंदी में सोंदर चितन का प्रंपरागत अब इसको आप पढ़ना चाहें त अनुसार यहां पर डेफिनेशन डाल सकते हैं कि उन्हेंने क्या कहा है आसु में सईयोग की सुधी के बाद वियोग है और इस व्यक्ति विश्वेद्रा में समाहित करने की बाद भी है यही इस कावे की सबसे बड़ी विशेष्टा है सईयोग क्यप था जब अपने प्रेम दिखाया गया है और सईयोग में क्या क्या है जब अपने प्रेय के साथ थे तो क्या क्या होता था जब वह वियोग में है तो वह आसु बहा रहे हैं उन्हें दुख प्राप्त हो गया लेकिन कहीं न कहीं अंत में उन्हें कहा है कि शायद यही मुक्ति है निश्कर्च में आ पहाए हैं वो उसनको दुख देकर चली गई तब भी उन्होंने इतनी अच्छी कवीता उसके लिए लिखी और बहुत अच्छी कवीता है उसको आप पढ़िए चलिए अब आगे थोड़ा सा आपको सरोजिस्मर्ति के बारे में बता देते हैं चलिए सरोजिस्मर्ति दो नही भावित थे वहां से उन्होंने परत्विग्या दरसन लिया तो यह सब भी आप सब कुछ वहां पर लिखना अपने एक्जाम में आप अच्छे से नंबर आएंगे अब आते हैं लज्जा सर्ग पर अब लज्जा सर्ग आपको बताई दिया था कौन से नंबर पर आता है यह भी याद रखेगा क्योंकि पंद्रा सरग में लज्जा कौन से नंबर पर यह भी आपको याद होना चाहिए फिर इसके बादे थोड़ा बलर है त्यान से इसको जूम करके देखेंगे तो दिखाई देए जाएगा चानी रात है मनु ने श्रद्धा को देखकर अत्यंत प् अंदर काम भावना आ जाती है और वह काम भावना उसको कौन रोकती है उसकी लज्जा आकर उसको रोकती है यानि कि उसको शर्म आती है अपनी बात कहते वे और वह जो लज्जा है उसको कुछ भी गलत करने से रोकती है यहां श्रद्धा के समर्पित भाव के बीच में चाहते हैं और आपको लगता है कि वो काम सही नहीं है और आप उस काम को करने जा रहे हैं तो कहीं न कहीं आपके मन में भी वो बात आती है कि हां मुझे ये काम नहीं करना चाहिए तो वो लज्जा भी हो सकती है एक शरम भी हो सकती है आपके मन की स्थिती भी हो सकती है लेकिन यहां पर लज्जा जो है एक मानवी रूप में मनुश्य के रूप में यहां पर प्रस्तुत किया गया है चलिए आगे देख लेते हैं इसके आने पर शर्द्धा की इस्थिती बदल जाती है आपने देखा होगा जब आपको लगता है को यह काम करने जा रहे तो आभ आप से उसे पूछती है कि लजजा उतर देती है अंत्रम लजजा उसे महतो पूर्ण सीख भी देती है इस सरक में पक पक पर मनोबाव को मुर्थ रूप दिया गया है यानि कि जो मन के भाव होते हैं हमारे जैसे कि श्रद्धा के अंदर भी जागे तो वो लजजा ने उसमरों का और यहां पर कहा गया है कि जो हमारे भाओं हैं वो मुर्द रूप में यहां पर दिखाए गया है। अते हैं इस पूरे सरकी वाई वी विस्तिति होने पर भी प्रसान ने अत्यंत रम्णिया मनोरम विस्तिति प्रस्तुत की है। लज्या का सुरूप पहले अश्पस्ट है यानि कि वो सोच भी रही है कि श्रदा ये काम कर ले रो ये भी सोच रही है कि उसको रोका जाए पर मन में भढ़ जाने से उसमें परिवर्तन हो रहा है श्रदा इसे समझ नहीं पाती है तो पूछ रही है तुम कौन हो मेरा सारा श् लज्जा नहीं हूँ क्यों कि उसको शर्म ने रोग दिया है या सुनकर लज्जा उसे समझा रही है मेरे आने से इतना चमत्रत होने की जरूत नहीं है मेरे कारण इस्तरियों के स्वेच्छा चार्णी होने पर अंकुष लगता है अब यहां पर वैसे इस्तरी के बारे में दे दिया गया है लेकिन जरूरी नहीं कि इस्तरियों के लिए ही स्वेच्छा चार्णी हो तो वो गलत कर सकती है इसमें कोई भी हो सकता है बच्चा भी हो सकता है पुरुष भी हो सकता है जरूत से ज़्याद है कोई स्वेच्छा चारी बनता है तो हर एक इंसान बच्चा चाहे कोई बड़ा हो वो भी गलत कर सकता है लेकिन यहाँ पर प्रशाजी ने सिर्फ इस्तरी को दिखाया है वो भी श्रद्धा को ठीक है प्रेमपत पर आगे जाने से पहले कुछ विचार कर लो योवन से दूर भाले जाएगा बड़ी शक्ती है इसमें पर मैं रोक कर सदाचार का मार दिखाती हूँ मर्यादा मही रहने की ओर संकेत करती हूँ तो बस यही लज्जा का काम था वै श्रद्धा को रोक रही थी यह सुनकर श्रद्धा कहती है मैं तुम्हें समझ रही हूँ अब बोलो की कौन सी राठ ठीक है नारी होने के नाते सोभाते दुर्बल हूँ मेरा मन कमजोर हो रहा है मुझे पुरुश पर विश्वास कर उसका आश्रे पाने में जीवन सार तक लगता है मनु के आगे सर्वस्य समरपित करना चाह रही हूँ लेकिन किसी ने रोख दिया अगर लज्जा ने उसको रोख दिया क्यों रोका जल आगे बताते हैं बदले में कुछ पाने के अकांशा नहीं है अब लज्जा समझ रही कि श्रद्ध को कुछ भी नहीं समझाया जा सकता इसमें समरपन के भाव आ गये हैं जब आप में किसी के परती समरपन के भाव आ जाते हैं तो आप अच्छा बूरा भला सब कुछ नहीं सोचते हैं और आप पुरी तरह समरपित हो जाते हैं इसने अपने पूरा सोच विजान नहीं किया अब तो समस्या आगे सर्वसर अरपन कर निशावर करना होगा जीवन का वही मार गये तभी जीवन का पक्ष सुन्दर समतलो कर अमरप स्रोत की तरह प्रभावित होगा थोड़ा सवर देख लीजी आप यहाँ पर श्रद्दा को देकर ऐसा लगता है जो मधुरता से सरसोर पसंता से भरी हुई थी ऐसा लगता है कि जैसे प्रभावत के तरों के गोद में सोय हुई थी जो मस्ती से भरी हुई थी लज्जा से युकतो कर अब उठकर आई हो तो बस थोड़ा सा यह मैंने आपको बताया था और आपको किलियर हो गया होगा कॉमल किसले अभी यहाँ पर पदो की व्याक्या है कॉमल किसले के अंचल में ननी करली का जो चिपती थी गो दूली के यहाँ पर इसका व्याक्या है सद्धाकेमन में लज्जा का उद्भव हो रहा है वही सब जो मैंने बताया है रहने वाला है तो जुड़ जाईए सब्सक्राइब करने के बाद कमेंट जरूर कर दीजिएगा लेट हो चुके हैं अब काफी आभी आपको कल मॉर्निंग में दिखते हैं वीडियो डाल देते हैं इसे आपके इच्छे से त्यारी हो जाए